नमस्कार दोस्तों, welcome back to my Hindi channel. और काफ़ी टाइम से मैंने, पहले तो मैंने खैर हिंदी चैनल जब बनाया था तो उस वक्त इसीलिए बनाया था क्योंकि मेरे यूट्यूब जो इंग्लिश चैनल है उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स आते थे कि हिंदी में बनाइए, हिंदी में बनाइए, हिंदी में भी ये चीज़ें बोलिए। लेकिन आ, मैंने ये देखा कि हिंदी जो दुनिया है अभी, जो इंडिया में जो लोग हैं या हिंदी बोलने वाले लोग हैं, उनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता है एवी की फालतू की टैरो कार्ड रीडिंग्स को सुनने में और देखने में, जिससे कोई निष्कर्ष निकल के नहीं आता, जिसमें कोई इनर वर्क नहीं सिखाया जाता। लेकिन जो बाहर लोग हैं, जो विदेशी सभ्यता में हैं इस वक्त, वेस्टर्नर्स हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड में हैं, उनको ईस्टर्न कल्चर में, सनातन धर्म में और इनर वर्क करने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। ये दुख की बात है, पर सत्य यही है कहीं ना कहीं। और बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि ट्विन फ्लेम जर्नी में असेंशन तब तक नहीं हो सकता जब तक आप साधना, तपस्या, मेडिटेशन, आप जो शब्द इसको देना चाहें आप नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। Because आपके जो चक्रास हैं वो ब्लॉक्ड हैं, और जब किसी भी इंसान के चक्रास ब्लॉक्ड होते हैं तो उसका लाइफ का कोई पर्पस नहीं होता। उसको बहुत ज़्यादा नीड रहती है दूसरों से वैलिडेशन लेने की, प्यार की एक बहुत तलाश, एक बहुत ज़्यादा भूख रहती है। प्यार एक ऐसी चीज़ है जिसका मतलब भूखा होना कोई बुरी बात नहीं है। जितने भी अच्छे लोग आपको मिलेंगे, सच्चे लोग मिलेंगे, अच्छे बुरे की मैं बात नहीं करूँगी, सच्चे सारे लोगों को रियल लव की भूख होती है। डिफरेंस कब आता है, जब गलती कब होती है, जब इंसान को प्यार की तो भूख होती है पर उसे प्यार की समझ नहीं होती। क्योंकि जिस इंसान को सच्चे प्यार की समझ हो जाती है तो फिर वो वहीं पे जाएगा या उन्हीं लोगों से बात करता है। उसके अंदर एक तरीके का सेंसर लग जाता है, उसको पता चल जाता है कहाँ पे सत्संगति है और कहाँ पे कुसंगति है। और ट्विन फ्लेम वर्ल्ड में जो शुरुआती दौर होते हैं लोगों के, या जब इस जर्नी को बंदा या बंदी कोई भी समझने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो उनको कुसंगति ही मिलती है, उनको गलत लोग ही मिलते हैं जो उन्हें यूज़ करते हैं, जो उनको गलत तरीके से देखते हैं, जो उनको सिर्फ शरीर की तरह देखते हैं, मांस के टुकड़े की तरह देखते हैं, ऑब्जेक्टिफाई करते हैं। उनका जीवन बहुत दुखों से भरा हुआ होता है। इसीलिए कोई आपको ऐसे लोग चाहिए जो आपको सच बता सकें, जो आपको ये कह सकें कि देखो जो भी आप ये ढूंढ रहे हो, तलाश कर रहे हो, इसे आप गलत जगह से तलाश कर रहे हो, गलत जगह पे तलाश कर रहे हो। तो आज का जो ये मेरा वीडियो है, एक तरह से ये चैनलिंग सेशन भी है और इसे आप एक गाइडेंस वीडियो भी कह सकते हो। सबसे पहले तो मैं आपको बोलूँगी कि फालतू की टैरो कार्ड रीडिंग्स देखना बंद कीजिए, जैसे कि वो आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे हैं, पिछ अगले सात दिन में क्या होने वाला है, और भी सारे ऐसे अजीब अजीब से टाइटल्स होते हैं। थंबनेल देखते कि लोग क्लिक कर लेते हैं और फिर उसमें आधा पौना घंटा निकाल देते हैं कि आपके जो ट्विन फ्लेम है वो इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। मतलब रीडिंग्स देखो, चैनलिंग्स भी देखो, पर ऐसी देखो जिससे आपका उत्थान होए। लेकिन अगर आप उसी व्यक्ति के बारे में सोच भी रहे हो और वो भी इतनी अटैचमेंट के साथ कि यार वो इंसान मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा, क्या वो मुझसे प्यार करता है या नहीं, क्या वो मुझसे प्यार करती है या नहीं, क्या लिखा है हमारे में, हमारे भाग्य में, हमारी शादी कब होएगी, हमारे कितने बच्चे होंगे, मतलब ये सारी संसारिक बातें हैं। और ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी एक साइंटिफिक और एक स्पिरिचुअल जर्नी है जो संसारिक नहीं है, बल्कि वो तो आपको संसार की इन उलझनों से निकालने के लिए बनाई गई है। तो वो कैसे संसारिक थ्री डी जर्नी कैसे हो सकती है, ये बातें आपको सोचनी है। तो इस वीडियो में, इस चैनलिंग में मुझे ये भी दिखाया गया था कि कुछ ऐसे लोग हैं इस वक्त ईस्टर्न वर्ल्ड में जो कि रियल ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, वो सचमुच में इनर वर्क कर रहे हैं, आंतरिक कार्य कर रहे हैं, और ये उनके लिए है ये वीडियो जो इसमें इंटरेस्टेड होना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं। और अगर आप आंतरिक कार्य कर रहे हो और आपको चक्रास के बारे में नहीं पता, आपको चक्रा अलाइनमेंट के बारे में नहीं पता, आपको सोलर प्लेक्सस के बारे में नहीं पता, आपको मणिपुर चक्र के बारे में नहीं पता, आपको राम नाम धुन के बारे में नहीं पता, साउंड एनर्जी के बारे में नहीं पता, तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा और बहुत लंबा हो जाएगा आपका ये सफ़र, दुखों से भरा हुआ, बहुत लंबा इंतज़ार, वेटिंग एनर्जी इतनी ज़्यादा हो जाएगी विद फुल अटैचमेंट, और बहुत पेन होएगा, कोई काम नहीं होएगा, बैठे रहोगे, पर्पस नहीं पूरा होगा लाइफ का। You know life का पर्पस क्या है आपकी? असेंशन है ना आपकी लाइफ का पर्पस। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो स्टार सीड्स हैं, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो ट्विन फ्लेम्स हैं। अगर आपको नहीं पता स्टार सीड्स क्या होते हैं, ट्विन फ्लेम्स क्या होते हैं, ट्विन फ्लेम स्टार सीड्स का कॉम्बिनेशन क्या होता है, तो आप मेरा लाइव सेशन देखिए। I think इकलौता ही लाइव सेशन होगा वो, वो आप देखिए, उसमें मैंने इस चीज़ को समझाने की कोशिश की है। जिस भी व्यक्ति ने, जिस महिला ने टैरो कार्ड्स बनाए थे बहुत सालों पहले, तो उन्होंने ये गाइडेंस के लिए बनाए थे, मीडियम्स के लिए, क्योंकि गाइडेंस हमें चाहिए होती है, हमें हैंड होल्डिंग चाहिए होती है। हमें बहुत, जब हम दुख में होते हैं तो हमें किसी से पूछने का मन करता है कि मैं ऐसा क्या करूँ जिससे मेरा दुख कम हो जाए। लेकिन अगर वो गाइडेंस का मतलब ये है कि आप पूछ रहे हैं कि भाई वो व्यक्ति वहाँ पे इस वक्त क्या कर रहा है, या वो व्यक्ति मेरे बारे में क्या सोच रहा है, अगर वो आपके बारे में कुछ सोच भी रहा है और नहीं भी सोच रहा, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? आपसे तो वो बात नहीं कर रहा, वो आपको ब्लॉक करके बैठा है या बैठी है। तो इंग्लिश में जब मेरी चैनलिंग्स होती हैं तो उसमें ऐसे वीडियोस हैं that this person has unblocked you, लेकिन अगर आप उसको सुनेंगे तो उसमें क्लियरली बताया गया कि क्यों अनब्लॉक किया है। और फिर काफ़ी लोग उसमें नीचे लिखे होते हैं कमेंट्स, आप पढ़िएगा, जिसमें लोगों ने बताया कि हाँ मुझे अनब्लॉक कर दिया गया और मेरे साथ ये हो रहा है, मुझे कांटेक्ट मिला है, मेरे से बातचीत हो रही है। कई लोगों ने ये भी बताया मुझे कि मेरा कांटेक्ट तो हुआ लेकिन मुझे अब इंटरेस्ट नहीं रहा।
अब ये दो तीन साल के बाद मुझे ये व्यक्ति दोबारा कांटेक्ट कर रहे हैं। मैंने इनर वर्क इतना किया, इनर वर्क पे इतना ध्यान दिया, अपने लाइफ पर्पस पे इतना ध्यान दिया कि अब ये व्यक्ति वापस मेरे पास आ गए। लेकिन अब मुझे बातें समझ में आने लगी हैं कि वापस क्यों आ रहे हैं, वापस क्यों आते हैं, फिर क्यों चले जाते हैं, फिर वापस क्यों आते हैं, फिर क्यों चले जाते हैं। कुछ लोगों के ऐसे अजीब अजीब रिलेशनशिप्स हो रखे हैं जिसमें कि सामने वाले की आइडेंटिटी के बारे में उन्हें पता ही नहीं है। ऐसा लगता है किसी भूत प्रेत के साथ उनका रिश्ता चल रहा है, ना उसकी शक्ल पता ठीक से, ना उसका क्या नेचर है पता, वो कहाँ रहता है, उसके परिवार में कौन है कौन नहीं है, रहता या रहती, दोनों जेंडर्स में है। तो ऐसे ऐसे लोगों के साथ वो रिश्तों में पड़े हैं कि सामने वाले की तरफ से कुछ भी नहीं मिल रहा, ना रिस्पेक्ट मिल रही है, ना लव मिल रहा है, ना कुछ, बस एक कैट फिशिंग चल रही है कईयों की लाइफ में कि फ़ोटोग्राफ्स डाली में डीपी बड़ी अच्छी है या एक आधी कोई वीडियो दिखा दी, लेकिन रियलिटी में वो बंदा ना वीडियो कॉल में आने को तैयार है, बंदा या बंदी, ना आपके साथ उनका कोई फ्यूचर की बात चल रही है, बस वो आपके साथ टाइम पास कर रहे हैं। जब उनका मन बहलाने का, अपना मन बहलाने का मन करता है तो वो आपके साथ है। तो क्या इन चीज़ों को आप रिश्ता कहते हैं? आप अपने आप को ज़रा देखिए, क्यों क्यों आप इस तरह के रिश्तों में पड़े हैं जिसमें कि आपको एक इंसान की तरह ट्रीट ही नहीं किया जा रहा, जिसका कोई दिल है। तो इसके पीछे भी बहुत से कारण होते हैं। कारण नंबर वन होता है आपकी अपब्रिंगिंग। आपकी अपब्रिंगिंग किसी ऐसे एडल्ट के हाथों की गई है, किसी ऐसे व्यक्ति के हाथों आपको पाला पोसा गया है जिसने आपको सारा जीवन यूज़ किया है, आपको कभी प्यार नहीं किया, आपको एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट किया है। जब जब आपसे कोई काम करवाना था या आपकी कोई ज़रूरत थी या उनकी कोई ज़रूरत पूरी करनी थी तो आपको उन्होंने यूज़ किया, या आपको एक ट्रेनिंग दे दी, आपको मानसिक रूप से ट्रेन कर दिया कि उनके ग़ुलाम बन के रहो। अगर तो उनकी हर बात मानोगे, उनके आगे पीछे दौड़ोगे तो तो आप बहुत अच्छे हो। और ऐसे लोगों की ज़्यादातर जो रिक्वायरमेंट होती है वो हमेशा सांसारिक होती है या मटीरियलिस्टिक होती है। पैसों से, घर, गाड़ी, गहनों, जेवरों से या बैंक बैलेंस से, ऐसी ऐसी चीज़ों से ये लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। तो जब किसी भी बच्चे की इस तरह की अपब्रिंगिंग होती है जिसमें वो बच्चा होने के बावजूद दूसरों की ग़ुलामी करता है बचपन पूरा अपनी, या बड़े एडल्ट्स की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता रहता है, अपने माता पिता की लड़ाइयों को ही देखता है या उनके दुर्व्यवहार को देखता है सिर्फ या देखती है, या फिर उनको ऐसा लगता है कि उनका काम बस लोगों को हैंडल करना है, लोगों को मैनेज करना है, तो एक बहुत नेगेटिव सेल्फ परसेप्शन और एक नेगेटिव रिलेशनशिप पैटर्न बन जाता है। इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल्स उनके अंदर आ जाते हैं। लैक ऑफ इमोशनल सपोर्ट की वजह से उनको बहुत ज़्यादा इनवैलिडेटेड फील होता है। और फिर इन सारी अनरिजॉल्व्ड पर्सनल इश्यूज़ की वजह से उनके जीवन में ऐसे लोग आते हैं, ऐसे फ्रेंड्स बनते हैं, ऐसे पार्टनर्स बनते हैं जो उनको वैसे ही ट्रीट करते हैं जैसा उन्हें बचपन में ट्रीट किया गया था, यानी कि उन्हें कभी सच्चा प्यार मिलता ही नहीं। और जब उन्हें सच्चा प्यार मिलता है या सच्चे प्यार की उन्हें परख होने लगती है, समझ आने लगती है, तो वो केवल साधना और तपस्या से ही होता है। साधना वो इतनी कर लेते हैं, इतनी तप कर लेते हैं कि तप करने से, साधना करने से उनके अंदर एक ज्योति जग जाती है, जिसके बाद उनको ये सब लोग, दुनिया के लोग बेवकूफ़ नहीं बना सकते, उन्हें और यूज़ नहीं कर सकते। और फिर वो अपना सारा समय, अपना जो जीवन है उसको या तो सेवा में या फिर और तपस्या तो कंटिन्यू, आपको पता है असेंशन इज़ अ लाइफस्टाइल, तपस्या कंटिन्यू रखते हैं, सेवाधारी बन जाते हैं और उनको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ आ जाती है कि सब रिश्ते नाते झूठे हैं, सब कस्में वादे प्यार वफा सब वादे हैं, वादों का क्या, you know. और ऐसा भी नहीं कि उसे एक निराशावादी की तरह लेते हैं, माफ़ भी कर देते हैं सबको, पता है सबका ऐसा ही नेचर है, कोई भी परफेक्ट नहीं है, क्योंकि भले ही उनके साथ बुरा हुआ होगा लेकिन उस बुरे में भी, जैसे ये समुद्र रूपी जीवन है उसमें कुछ सुख की सीपियाँ उन्होंने उठाई हैं, कहीं ना कहीं उनको ऐसा भी लगता है कि यदि ये लोग मेरे जीवन में ना होते तो मैं कभी भी तपस्या या साधना की तरह तरफ नहीं जाता या नहीं जाती, या ये सारे लोग नहीं होते तो मुझे सुख और दुख के बारे में पता नहीं चलता, मैं आज ऐसा या ऐसी नहीं होती अगर ये लोग मेरे जीवन में ना होते। तो वो उनको बहुत ग्रैटिट्यूड की नज़रों से देखते हैं, माफ़ भी कर देते हैं और ये भी समझ जाते हैं कि किसी ने सुधरना नहीं है, जब हम ही नहीं सुधर रहे इतनी आसानी से तो बाकी बाहर वाले क्या सुधरेंगे। सुधरना है तो भाई आपको खुद ही को सुधरना है और खुद ही चेंज होना है और अपने जो मास्टर्स हैं उनके आगे बिल्कुल समर्पण करना है, क्योंकि ऐसा ज़रूर होएगा कि कुछ ना कुछ बुरा भी होएगा आपके साथ। जब हम तपस्या करते हैं, साधना करते हैं तो कुछ समय बड़ा अच्छा सुकून से जाता है, फिर जैसे ही हम उस सुकून में स्ट्रांग हो जाते हैं तो फिर कुछ ना कुछ बुरा होता है, फिर लगता है कि छोड़ो यार ये साधना तपस्या सब ऐसे ही है, कोई नाम नहीं जपना, कुछ सिमरन नहीं करना, ये सिमरन करने से ही हम दुखी हैं, फिर इंसान दुनिया की तरफ भागता है। ये एक पैटर्न चलता है कुछ टाइम तक। इसी पैटर्न को कई लोग रनर चेजर डायनामिक कहते हैं, जो कि तब समझ में आता है कई लोगों को जब उनके जीवन में ऐसे लोग आते हैं जो आते हैं और जाते हैं। जब वो जाते हैं तो बंदा इनर वर्क करता है और जब वो आते हैं तो फिर सब भूल जाते हैं, फिर दुखी हो जाते हैं। तो सुख और दुख जो है वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। और बाकी तो दोस्तों मैं आपसे क्या कहूँ, ये इतनी लंबी चैनलिंग नहीं है। इस चैनलिंग का मेन जो निष्कर्ष है वो यही है कि आप इनर वर्क करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। जैसे कि मेरे हिंदी चैनल में भी ऐसे लोग हैं, आप कमेंट्स पढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा, यहाँ पे भी ऐसे लोग हैं। क्योंकि जो मैं शुरुआत में बोलती हूँ कभी-कभी, वो मैं कई बार लोगों को जगाने के लिए, ट्रिगर करने के लिए भी बोलती हूँ, ताकि उनको भी लगे कि यार वाकई में इन्होंने मुझे ऐसे बोला तो क्यों बोला।
उसके बाद आगे जो सुनने की हिम्मत रखेगा फिर उसे असली खजाना तो है उसे आगे मिलेगा। उसके बाद ये भी ज़रूरी है कि शुरू में ही फ़िल्टर आउट हो जाएं लोग, जिनको नहीं इंटरेस्ट आ रहा इन सब बातों में वो अपने आप ही चले जाते हैं। तो यहाँ भी ऐसे लोग हैं और इंग्लिश चैनल में भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि इतने मतलब वाकई में इतने डेडिकेटेड हो जाते हैं और हैं भी, और उनके कमेंट्स मैं पढ़ती रहती हूँ, काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं तो कमेंट्स पढ़ के भी कई दफ़े पता चल जाता है। अब एक लड़की ने रिसेंटली मुझे कमेंट लिखा, वो करीबन एक डेढ़ साल से मेरे चैनल्स को फॉलो कर रही है, इंग्लिश वाले को ख़ास तौर से। काफ़ी दफ़े उसने मुझसे बहुत क्वेश्चंस पूछे और मैंने भी उसके बहुत क्वेश्चंस आंसर भी किए। एक दो बारी तो मेरी हालत ही ख़राब हो गई, इतने क्वेश्चंस उसके आने लगे, हर दूसरे दिन एक क्वेश्चन। तो मैंने कहा भाई इतने क्वेश्चन भी मत पूछो यार, मेरा भी ज़रा ख्याल रखो, मेरे बारे में भी सोचो कि मैं इतने वीडियोस बनाऊं कैसे। तो फिर उसने कहा ठीक है, तो मैंने उसको सिंपल ये बोला कि आप राम नाम चैंट करो, बस राम नाम जपते रहो, जपते रहो, जपते रहो। अब कई लोगों को लगता है यार ये तो बड़ी रिलीजियस बात बता दी है मैडम जी ने, ये तो भैया इसमें ऐसा क्या है राम नाम जपो। तो राम नाम मत जपो फिर, या एक बार ट्राई करके देखो, अगर मैंने बोला है कुछ सोच के बोला होगा। और क्योंकि ऐसा भी होता है कि आपका मन करता है बताने का, तो मैं नहीं ये बोल रही, बहुत बड़े बड़े मास्टर्स ये बोल रहे हैं, मैं तो बहुत तुच्छ प्राणी हूँ उनके आगे। बड़े बड़े मास्टर्स ने ये बोला है, गुरु नानक देव जी ने बोला, आप जपजी साहब पाठ पढ़िए, हमारे मेरे जितने भी तीनों ग्रैंड मास्टर्स हैं वो यही बोलते आए हैं। रहीम जी, कबीर जी, मीरा जी, ये कोई छोटी मोटी हस्तियाँ नहीं थी, इन सब ने ये बात बोली है कि राम नाम जपो, और बहुत पुराना स्टेटमेंट है, राम नाम सत्य है। तो सिर्फ भगवान श्री राम की हम आपको नहीं कह रहे आप उनकी पूजा करो, उनकी पूजा करने के बहुत फ़ायदे भी हैं, क्योंकि वो जिस तरीके से पैदा हुए थे श्री राम जो हमारे हैं भगवान, उसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न भी था, और वो रीज़न था कि त्रेता युग में जब वो पैदा हुए थे तो डिसेंडिंग त्रेता युग था। उस टाइम पे बड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है इस एनर्जी को, जो पॉजिटिव एनर्जी, इसको प्रिजर्व करना, रिजर्व करना, क्योंकि आने वाले समय में फिर इंसान कलयुग की तरफ ही जाता है। और अब हम कलयुग से निकल के असेंडिंग द्वापर में आए हैं। तो वापस से आप देखिए राम नाम और सनातन धर्म ये सब फिर से निकल के आ रहा है, ठीक है, कोई कारण है। तो अगर अभी भी आप ढीठ बने रहेंगे और सारा दिन प्रिडिक्शंस और ये सब में पड़े रहेंगे, मैं तो बार बार यही बोलूँगी प्रिडिक्शन भी देखो, लेकिन अगर वो इनर वर्क बेस्ड है तो, क्योंकि हमारी जब इंट्यूशन स्ट्रांग हो जाती है ना तो हम बड़े अच्छे प्रिडिक्शंस करने लग जाते हैं। और जब हम कोई प्रिडिक्शन करते हैं ना तो हम सिर्फ प्रिडिक्शन का एक हिस्सा बोलते हैं। जब वो प्रिडिक्शन सार्थक होती है तब क्या क्या चीज़ें होती है ये तो शब्दों में बयान करना ही मुश्किल है। दस साल पहले मान लो मुझे कोई प्रिडिक्शन हुई थी कि ऐसा ऐसा होगा, मेरा कोई बहुत क्लोज व्यक्ति है वो चले जाएंगे दुनिया छोड़ के, और वो प्रिडिक्शन जब आई मेरे मन में, एग्जाम्पल के तौर में बता रही हूँ, तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि ये कैसी अजीब सी प्रिडिक्शन है, इसके बारे में तो मुझे सोचना ही नहीं है। अब 10-11 साल बाद जब वो सार्थक हो गई, सचमुच में वो चीज़ हुई बिल्कुल वैसी की वैसी, तो उसके साथ ना जाने और कितनी चीज़ें हुई, ना जाने कितनी बातें हुई, ना जाने कितने वाक्य हुए, ना जाने क्या क्या एक्सपीरियंस हुआ। तो वो सारी बातें जो होती है, प्रिडिक्शन तो बस एक छोटा सा दर्पण में, जैसे कहते हैं ना, विजन है, एक विजन आपको आता है बस। जब तक बाय the time आप उस विजन तक पहुंचते हो ना, तब तक बहुत कुछ हो जाता है। और जो काफ़ी ऐसी प्रिडिक्शंस होती हैं वो एकदम से नहीं होती कभी भी। रीडिंग्स में भी मुझसे लोग जैसे पूछते हैं कि मेरा ये कैसे होगा, I am not judging anyone. कोई आके मुझसे अगर ये पूछता ना मेरा यूनियन कैसे होगा, तो पहले मैं उनसे पूछती हूँ पहले तो आप मुझे ये बताओ कि यूनियन से आपका मतलब क्या है, क्योंकि यूनियन के तो कई मीनिंग है। तो मान लो अगर किसी ने मुझसे पूछा कि ये बताइए कि भाई मेरी शादी कब होगी इस बंदे से, अगर उनकी रीडिंग में आ गया कि हाँ इनकी होएगी और मान लो इतनी तारीख को या इतने महीने में इतने इतने समय में होगी, तो मोस्टली मैंने देखा है जो ट्विन फ्लेम जर्नी में होते हैं उनका कोई भी काम इतनी जल्दी नहीं होता, क्योंकि उनका हर काम जो है वो इनर वर्क साधना से ही जुड़ा है। और बहुत सी रीडिंग्स करने के बाद मैं ये चीज़ बहुत कॉन्फिडेंस के साथ आज बोल रही हूँ कि यदि आप चाहते हो कि आपका जीवन आपके अनुकूल चले, वैसे तो सभी चाहते हैं, ये कौन नहीं चाहता कि अनुकूल जीवन मिले, हर आदमी चाहता है जैसा वो चाहता है वैसा ही होए। पर अगर आप वाकई में चाहते हो तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि अनुकूल और प्रतिकूल ये जो भी चीज़ें होती हैं हमारे जीवन में, पहली बात तो वो प्रारब्ध है, जो लिखी हुई है वही होनी है। और हमको हर चीज़ सही कब लगती है? जब हम उसमें सुकून से रहते हैं। और इल्यूजन पे मत जाइए जो आप यूट्यूब पे देख रहे हो, फिल्मों में देख रहे हो, म्यूज़िक वीडियोस में देख रहे हो, इसमें से अधिकतर 99.9% चीज़ें जो हैं वो आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए, आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए की जा रही हैं। और वो लोग जो बहुत सफल दिख रहे हैं आपको उस दुनिया के, वो सफल होंगे या नहीं होंगे वो तो अलग डिबेटेबल टॉपिक है, पर वो खुश तो बिल्कुल नहीं है। और वो कैसे पता चलता है? क्योंकि वो कितना एफर्ट करते हैं, इसी बात से पता चलता है कितना एफर्ट करते हैं अपनी पोजीशन को बनाए रखने के लिए डेली बेसिस पे। तो मैंने आपको कहा ना ये छोटा चैनलिंग है, मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ, क्योंकि I can literally go on and on and on a lot on every subject. I am from marketing, मैंने किताब भी लिखी है, मैंने काफ़ी लोगों को ट्रेन किया है, मैं बहुत बचपन से जॉब कर रही हूँ, बहुत बचपन से मैंने काम करना शुरू कर दिया था, अराउंड पंद्रह साल की उम्र से I have been earning. तो बहुत से ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं मेरे, और ऊपर से जो भी ये Psychic एबिलिटीज़ और ये जो गिफ्ट्स होते हैं इंट्यूटिव रीडिंग के, ये बचपन से ही थे।
बस सारा जो धन्यवाद, सारा जो श्रेय है वो मेरे मास्टर्स को जाता है, मेरे ग्रेट ग्रैंड मास्टर को, मेरे ग्रैंड मास्टर को और मेरे इनिशिएटिंग मास्टर को जाता है, क्योंकि वो ना होते ना तो फिर पता नहीं क्या होता। उन्होंने मुझे इतना संभाला, इतना प्यार किया है। तो मैं सारी जो ये आपको बातें बोल रही हूँ ये आपके भले के लिए बोल रही हूँ। आप प्लीज़ इनर वर्क करिए। अगर आप इनर वर्क नहीं करोगे तो आप इस जर्नी में जो असली जो इस जर्नी का मज़ा है, क्योंकि ये जर्नी बहुत मज़ेदार है दोस्तों। सरेंडर के बाद जो इस जर्नी को एंजॉय करते हैं लोग, वो फिर वही लोग जानते हैं, और इसीलिए वो इतनी इंटरेस्ट के साथ फिर इनर वर्क पे ध्यान देते हैं और ऐसे ही चैनलिंग के वीडियोस देखते हैं जो इनर वर्क रिलेटेड होते हैं, क्योंकि उनको इतना इन डेप्थ फीलिंग आने लग जाती है हर चीज़ को लेके कि फिर हमें भी अच्छा लगता है उनको कोच करने में, ट्रेन करने में। और इतना आसान नहीं है साधना का और तपस्या का रास्ता। ऐसा नहीं कि आज आपने साधना करी, तपस्या करी और कल ही आपको लड्डू मिल गया, नहीं, ये तो बहुत लंबी जर्नी है, पर ये जर्नी है बहुत अमेजिंग, ये मैं आपको कह सकती हूँ। इस जर्नी का कोई पता नहीं है, कल आप रो रहे होगे और परसों आप हंस रहे होगे और तरसों फिर रो रहे होगे बैठ के, कोई कुछ नहीं कह सकता। और हम ये भी नहीं कह सकते कि ओ इसमें तो बहुत मज़े आएंगे मटीरियलिस्टिक वाले, नहीं, मटीरियलिस्टिक तो खैर अलग चीज़ है, उसका कुछ ना कुछ अलग कनेक्शन है, बट आध्यात्मिक रूप से मैं आपको कह सकती हूँ कि अगर आप बहुत डेडिकेशन में घुस जाते हैं इस चीज़ में और every day as a learner लेते हैं, तो फिर आप कुछ और नहीं करोगे, फिर आपका नहीं मन लगेगा कहीं और। संसार में तो आपका बिल्कुल मन नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा बोर हो जाओगे संसारिक बातों से, बोर, इतने बोर कि पार्टीज़ में जाओगे बोर हो गए, लोग शराब पी रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, बोर हो गए, लोग कपड़ों की बातें कर रहे हैं, बोर हो जाओगे, रिश्तेदार बैठे हैं, बोर हो जाओगे, कोई जहाँ दुनियादारी की चीज़ें हो रही है वहाँ बोर, इतने बोर, इतने बोर, टीवी सीरियल ही नहीं देख पाओगे, टीवी सीरियल नहीं देख पाओगे, क्रिकेट मैच नहीं देख पाओगे, ज़्यादा हिंदी फिल्में नहीं देख पाओगे, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप नहीं कर पाओगे। ये सच्चे साधक की डेफिनेशन है दोस्तों। जो साधक ऊपर ऊपर की साधना करते हैं ना, उनको संसारिक बातों में ही सिर्फ इंटरेस्ट आता है, वो सिर्फ संसार के साथ दिन भर चिपके रहते गोंद की तरह, गोंद लगा के। तो आप दूर से ही देख के बता सकते हो कि इनकी जो साधना है वो अभी वीक है, अभी इन्होंने असली साधना नहीं करी, क्योंकि असली साधक को सेवा ही करनी है और उसको इंडिजिनस मेटाफिजिक्स में बहुत इंटरेस्ट रहता है, उसको इतना मज़ा आता है मेटाफिजिक्स में कि मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती।
और वही आप उसको संसारिक उसमें बिठा दोगे, बोर हो जाएंगे, बोर, और भाग जाएंगे वहाँ से, बड़ी जल्दी कुछ ना कुछ बहाना मार के निकल जाएंगे। तो उनसे ये लंबी लंबी बेकार की फ़ोन पे बातें नहीं होती, उनसे ये एकदम जो रिश्तेदारों के साथ दुनियादारी वाली एक्टिंग नहीं होती कि सबके मुंह पे मीठे बने रहो, सबकी तारीफ़ करते रहो ज़बरदस्ती। और यही कारण है कि उनका जो रिलेशनशिप है ना वो नहीं चलता। अब उनको एक संसारिक इंसान से प्यार हो गया है और उनको वो प्यार लग रहा है। तो हमें इन सारी प्रॉब्लम्स को ठीक करना है। और thank you so much for listening to me. अगर आपको मेरे से भी कोई personal session चाहिए, I would be more than happy to give you one. उसके लिए आपको मुझे ईमेल करना पड़ेगा। सारी जो डिटेल्स हैं वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी हुई हैं। उसमें यूएसडी प्राइस है तो उसको आपको गूगल पे जाके उसको कन्वर्ट करना होगा इंडियन I N I N R में, और फिर वो आपको जो उसकी एक्चुअल प्राइस है मिलेगी, जो भी इंडियन फ़ी है वो मिलेगी। उसके लिए आपको फिर मुझे मेल करना पड़ेगा ताकि आप मुझसे मेरा नंबर ले सकें। और तो मैं इतनी आसानी से किसी को सेशन नहीं देती, इंडियंस को देती हूँ तो वो भी बड़े मुझे इंटरेस्टिंग लगते हैं, काफ़ी इंडियंस आते हैं मेरे पास और दिए हैं बहुतों को, लेकिन हर किसी को मैं नहीं देती। ये इसमें इंडियन वेस्टर्न का कोई लेना देना नहीं है, ये तो इन जनरल ही है। तो आप पहले अच्छे से डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखो, मैंने पहले ही सब कुछ वहाँ लिख के रखा हुआ है। अगर आपको सूट करता है तो आप करो, वरना इतना कंटेंट है ना, इतना कंटेंट मैं डाल रही हूँ, शेयर कर रही हूँ, इससे भी आपका बहुत भला हो सकता है अगर मन लगा के करो। और मेरी आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप नाम सिमरन करोगे। मेरे जैसे की क्या ज़रूरत पड़ेगी, मेरे जैसे आपको सौ मिलेंगे फिर फिर तो हर जगह आपको मिलेंगे, आपके लिए खड़े हो जाएंगे। तो I will see you soon in another one. One love, peace out and बोलो सियावर रामचंद्र की जय, बोलो हनुमान की जय, जय श्री राम।